आज हम ये सुंदर सा गुलाब का फूल बनाना सीखेंगे कि इसको कैसे बनाते हैं। देख सकते हैं आप कितना क्यूट फूल है ये गुलाब का। देखिए इससे बनाते हैं, इस ऊन से बनाएंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। हमें क्या करना है, इस तरह लूप लेते हुए पैंतालीस चैन बना लेंगे, क्योंकि हम पंद्रह पत्ती वाला फूल बनाएंगे तो फोर्टी फाइव चैन बनानी है हमें। तो फोर्टी फाइव चैन बना लेंगे पहले। ये हमारी फोर्टी फाइव चैन हो गई है, देख सकते हैं आप, कुछ इतनी लंबी हुई है। तो फोर्टी फाइव चैन में पंद्रह पत्ती हमारी बनेंगी। तो इसमें हमें क्या लेना है, अभी तीन चैन यहाँ से लेनी है, तीन धागा लेंगे और जहाँ से चैन तीन गिनने के बाद यहाँ पे फोर्थ में हम इसको डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर हम तीन चैन लेंगे। तीन चैन लेने के बाद फिर जहाँ हमने अभी बनाया था उसी के पास हम दोबारा से बना देंगे। तो हमारा ये इस तरह वी वी जैसा बन जाएगा, वी। अब हम कोई चैन नहीं लेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, धागा लेंगे और नीचे से तीन, एक दो तीन स्किप करेंगे। अब फोर्थ में फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह। तो नीचे भी एक वी का साइन बन गया और ऊपर भी। अब हम फिर से एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और जहां हमने बनाया है, तो हमने ये यहाँ बनाया था ना, एक लिया था, वी बन गया था, हमने फिर तीन चैन ली हैं। तीन चैन लेने के बाद हम फिर से धागा लेंगे और इसी में जहाँ हमने डबल क्रोशिया करा था इसी में हम दोबारा से डबल क्रोशिया कर लेंगे। देखिए आप, तो हमारे इस तरह के ये वी पैटर्न बनेंगे। एक और बना लेते हैं। अभी हमें धागा लेना है, इसके ऊपर चैन नहीं बनानी है कोई भी। नीचे से हम तीन स्किप करेंगे, एक दो तीन, फोर्थ में हम यहाँ पे ऐसा धागा लेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। नीचे भी बन गया। अब हम फिर से तीन चैन लेंगे, दो तीन, और जहाँ हमने डबल क्रोशिया बनाया ना, यहीं पे धागा लेके फिर से हम डबल क्रोशिया बना देंगे। तो वो आपको समझ आ गया होगा। एक बार हमें तीन चैन लेनी है और ये यहाँ पे डबल क्रोशिया, जैसे हमने शुरू में यहाँ पे दस डबल क्रोशिया बनाया, फिर तीन चैन ली, फिर यहीं पे डबल क्रोशिया, फिर हमने कोई चैन नहीं ली है, तीन नीचे से स्किप की है, डबल क्रोशिया किया है, फिर तीन चैन लेके फिर यहीं पे हमने डबल क्रोशिया कर दिया। तो एक बार ऊपर भी बनेगा, एक बार नीचे भी बनेगा। तो अब ऐसा ही हमें ये सारा कंप्लीट करना है अपना पैटर्न। तो यहाँ तक हम पूरे में इसमें भी बना लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखो हमारा ये लास्ट बचा है एक, बाकी सब मैंने बना दिए हैं। तो ये हमारी लास्ट की तीन चेन बची है, इसमें हम लेंगे, यहाँ पे इंसर्ट करेंगे और निकाल लेंगे, डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर से हम तीन चैन लेंगे और यहीं पे दोबारा से डबल क्रोशिया हम बना देंगे। तो हमारी ये टोटल इस तरह की ये पट्टी बन के तैयार हो जाएगी। देख सकते हैं आप, जितने हमारे ये वी बनेंगे उतनी ही हमारी पंखुड़ी बनेगी पत गुलाब की। जैसे ये पंखुड़ियाँ हैं ना इस तरह की, तो जितनी हम ये बनाएंगे वी उतनी ही हमारी पंखुड़ी बनेगी। तो चलिए आगे का काम स्टार्ट कर लेते हैं। अपने वर्क को टर्न करेंगे और जो हमारा ये है यहाँ पे हम लेंगे दो चैन और यहीं से हम अपना इस वी में वर्क करना शुरू करेंगे। तो एक डबल क्रोशिया हम इसको गिनेंगे और बाकी हम इसमें नाइन टाइम बना लेंगे। तो एक में हम दस बार बनाएंगे। आपको पत, थोड़ा पतला फूल बनाना है तो आठ बार भी आप बना सकते हैं, गुथा हुआ बनाना है तो आप थोड़ा ज़्यादा बना सकते हैं। आपका हाथ कैसा चलता है, ढीला टाइट, तो ये उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा कि आपकी पत्ती कैसी बन के आएगी। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो मैं नौ बार बनाऊंगी क्योंकि पत्ती काफ़ी भर गई है। तो एक तो हमारा ये डबल क्रोशिया वो था, दो की चैन, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बार मैंने बना लिया। और अब हम जो हमारे ये बीच का है ना, ये इस तरह का छोटा वर्क, इस तरह ये छोटा वर्क, इसमें यहाँ पर क्रोशिया को डालेंगे और ऐसा सिंगल क्रोशिया कर देंगे छोटा सा इस तरह। तो हमारा ये वर्क थोड़ा यहाँ पे मिक्स हो जाएगा। अब यहीं से धागा लेंगे और हम अब अगले वाले पत्ती में वर्क करेंगे। तो शुरू का डबल क्रोशिया जो बनाए थोड़ा छोटा बनाना है हमें, फिर थोड़ा सा बड़ा। ऐसे ही जब हम वर्क को एंड करते हैं तब भी एंड में जाकर थोड़े छोटे बनाने हैं और बीच में थोड़े बड़े बनाने हैं। तो ऐसा पत्ती का शेप आ जाएगा। तो दो, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। ये नौवा थोड़ा छोटा बनाएंगे। नौ बन गए हैं। और अब अब हमारा ये वर्क आ गया छोटा। इसमें यहाँ क्रोशिया डाल लेंगे और ऐसे निकालेंगे और ऐसे सिंगल क्रोशिया हम इसमें बना देंगे। तो देख सकते हैं आप ये पत्तियाँ। तो ऐसे ही ना इन सब में जो ऊपर का ये चौड़े वाला हिस्सा है वी का, इनमें सब में हम नौ डबल क्रोशिया करेंगे इसमें और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। फिर इसमें नौ बार करेंगे, फिर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो सभी में ऐसे ही बनाना है। देखो मैंने सारी ये बना ली है, बस हमारा ये एक एक भी बचा है। तो इसमें मैं आपको दिखाती हूँ कैसे मैंने बनाया, एक बार और समझ लीजिए। ऐसे ही एक वी में हमें नाइन बार, नौ बार डबल क्रोशिया करना है। दो, चार, छः, आठ और एक नौ। और ये जो शुरू में हमने सबसे शुरू में स्टार्ट किया था, तीन चैन ली थी ना, ये वे वाली चैन है। तो हम इसमें यहाँ पर डाल लेंगे इसको, लूप को, हुक को, और यहाँ पर हम ऐसे और एक एक चैन और ले लेंगे बस। अब हम धागे को कट कर देंगे इसको। धागा कट कर दिया तो हमारा ये कुछ इस तरह बनकर तैयार हुआ है। देख सकते हैं आप पैटर्न हमारी ये इस तरह की एक ये पट्टी बनकर तैयार हो गई है इस तरह। हर वी में हमने ये बनाया है, देख सकते हैं आप। तो हमारी कुछ तरह की ये पट्टी तैयार हुई। अब हमें इसे सुई की मदद से सिल के हम इसको फूल बनाएंगे। मैंने सुई में धागा डाल लिया है। अब हमें करना क्या है, जहाँ से हमने शुरू किया था ना फूल को, ये हमारी सीधी साइड है और ये इधर उल्टी साइड है। तो हमें सीधी साइड क्या करना है, ये पहले वाली पत्ती को इस तरह मोड़ेंगे हम और फिर इसको ऐसे हल्का हल्का घुमाते हुए इस तरह हाथ से इस तरह नीचे से पकड़ लेंगे। और जो हमारा ये ऊपर है ना, ये जो जाल है, इसको ऐसे इसके इसके ऊपर इस तरह घुमाते हुए चले जाएंगे, ऐसे गोल गोल इस तरह घुमाना है ताकि नीचे वाला जाल की ये जो किनारी है ये दिखती रहे, हमें सिलने में आसानी हो। तो आप इस तरह घुमा के इस तरह बिल्कुल एंड पे आ जाइए, ढीला नहीं होना चाहिए। धागे सब एडजस्ट कर देंगे और ये हम बिल्कुल एंड में आ गए हैं। तो ये हमारा यहाँ पे इस तरह आ गया है। तो हमें क्या करना है, ये सुई लेनी है यहाँ से और ये जहाँ हमारा धागा है ना यहाँ से हम इसको डाल लेंगे और सभी किनारियों में लेते हुए ऐसे इसको हम सिल लेंगे। फिर थोड़ी दूरी पर आके इधर से सिल लेंगे, फिर यहाँ से फिर घुमाएंगे थोड़ा सा फूल को और ये ऐसे, फिर थोड़ा और घुमाएंगे तो ये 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 तो सारी की किनारी हमें सुई में लेनी है ताकि फूल किधर से भी लूज ना हो। फिर हम यहाँ से ले लेंगे और ये हमारा नीचे से हमारा फूल बिल्कुल सिक्योर हो गया है। और यहाँ से भी हम एक बार इसको अच्छे से कर देंगे ताकि पत्ती इधर उधर ना भागे। अभी हम इसको सीधा करके देखेंगे तो सीधा करके देख सकते हैं आप। अब ये बीच वाली पत्ती है ना, थोड़ी उठी हुई है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सुई को बिल्कुल बीच से अंदर निकालेंगे यहाँ से और इस पत्ती को थोड़ा सा ऐसा एडजस्ट करेंगे हाथ से और ये यहाँ से इसमें पत्ती को लेते हुए बीच में से हल्का सा यहाँ से इसे सुई को वापस हम डाल देंगे। तो हमारी ये पत्ती थोड़ी इसे नीचे को हो जाएगी, तो बिल्कुल ये फूल की शेप आ जाएगी इसकी। ठीक है, अब हम आगे हैं बैक में, तो हम इन दोनों धागों को अच्छे से ऐसे नोट लगा देंगे जहाँ से हमने स्टार्ट किया था ये वो वाला धागा है और ये जो जिससे हमने सिलाई करी है, तो दोनों हमारे अच्छे से हो गए हैं। चाहे तो आप कट कर सकते हैं एक धागे को। और इस वाले धागे से अगर आपको ये किसी भी ड्रेस पर लगाना है, उस ड्रेस पे इस तरह रखिए और सुई से इसको टाक दीजिए। तो हमारा ये जैसा हमने ये बनाया है, देखिए फूल बन के तैयार हो गया। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। channel पर पहली बार आए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।